बैक चाहे आप लाक रुपे का क्यों न ले लो पर अगर अच्छी ग्रिप आप यूज ना करो तो बैक तो भाई ऐसे फिसलता रहेगा ये गया, ये भी गया, अरे ये भी गया हेलो क्रिकेटर्स, वेलकॉम बैक टू यार चैनल क्रिकेट कार्डियो आप सभी लोग कह रहे थे कि भाई informative वीडियो क्यों नहीं आ रही है तो नया साल, नई टाइप की वीडियो आपका भाई लेके आच चुका है आज की वीडियो है बैक, ग्रिप और उनके टाइप के उपर वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना क्योंकि मैं personally कौनसी बैक की ग्रिप यूज करता हूँ, यह मैं लास्ट में बताऊँगा और ग्रिप को असानी से चड़ाएं कैसे, इसका तरीका भी मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगा तो देखते हैं कौनसी ग्रिप में है दम और कौनसी ग्रिप में है फ्रिक्शन काम हम सबसे लो क्वालिटी से हाई क्वालिटी के उपर जाएंगे तो सबसे पहले आती है HRS की Chevron Bat Grip इसका पैटरन क्रिस क्रोस टाइप है और सही बताओ तो भाई बिल्कुल मत लेना बिल्कुल Frictionless Grip है अगर आप Double Grip से खेलते हो तो इसको नीचे वाली Grip बिल्कुल रख सकते हो बाकी तो मुझे इसका कोई काम नहीं लगा सेकेंड आती है यह Tornado Grip और इसे Rain Grip भी कहते है भाई मैं यह नई दुकान से लेके आयो पर बिल्कुल भी नई लगी नहीं रही है बाकी Friction तो ठीक ठाक है Leather Bat के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा आप Tennis Bat में बिल्कुल यह यूज़ कर दगे थर्ड है यह Rock Dotted Grip ब्लू कलर में और यह Comparatively पिछली दोनों Grip से काफी बेटर है इसमें आपको Zig Zag Lines भी नजर आएंगी और Rock Dots भी नजर आएंगे इस Grip का एक Upgraded Version भी आता है जिसका नाथ Octopus Grip है यह पहले के टाइम में काफी famous थी बट चल्दी घिज जाती थी उसकी वज़े से back slip होने लग जाता था फोर्थ आती है कुकाबूरा की यह Zig Zag Grip यह Grip पहले कुकाबूरा के back में use होती थी बट मेर को तयार बहुत slippery लगी इसकी Zig Zag Lines की वज़े से Up Down में तो काफी अच्छी friction है बट sideways में यह slip कर सकती है इसका better version है कुकाबूरा का यह Fish Scale Grip इसने जो sideways slip की problem थी वो solve कर दी इन दोनों की combined version है कुकाबूरा की यह Waves Grip इसमें Zig Zag Curves भी है और Fish Scale Structure भी है You can definitely go with this grip काफी अच्छी friction यह offer करती है और मैं personally यह use करता है 7. थाला नमबर पर आती है HRX की यह Matrix Grip इसमें Zig Zag Lines है और बीच में जगे भी है ताकि आपका अब हाथ अच्छे से से सेट हो जाए बैट के उपर You can go with this grip बट मेरी जो personal favorites जो मैं अभी use कर रहा हूँ वो last में आएंगे और आप सभी लोग भी comment करके अपनी grip का नाम मुझे जरूर बताना अब चलते हैं next grip के उपर Match में तो आप सभी ने hexagon पढ़ाई होगा बट grip के उपर hexagon भाई दिखा देते हैं भाई बहुत ही अच्छी friction offer करती है ये इस grip का नाम है hex back grip Hex मतलब hexagon की shape आपको नजर आ ही रही होंगी जिससे back के slip होने के chances बहुत कम हो जाते हैं अब बात करते हैं मेरी personal दो favorite grips की ये दोनों मेरी current favorite grips है जो मैं अभी use कर रहा हूँ ये है SS की traction grip और ये है SG की all-in-one grip SS traction grip HRS का एक better version है क्योंकि zigzag lines की quantity जादा है तो friction भी जादा मिलती है SG वाली grip में आपको band lines और pyramid structures मिलेंगे जिसकी वज़े से friction काफी जादा रहती है भाई इस वाली grip को आप आँख बंद करके use कर सकते हो मैं personally सारे bats के लिए ये वाली grip यूज़ करता हूँ इन सभी grips के prices 60 rupees से 120-140 rupees तक vary करते हैं अब चलिए देखते हैं इन grips को बैट के उपर लगाया कैसे जाता है free में और इस grip कोन की help से grip कोन अगर आपको खरीदना है 200-300 rupees के आसपास ही आ जाता है link description में आप सभी को मिल जाएगा वहाँ से जाके आप करीच सकते हो यह आपके बैट के ऐसे आना चीए तो आपको grip को सबसे पहले उल्टा प्लेस करना है यह देखो ऐसे यह ऐसे सैट हो गई इसके बाद आपको ऊपर की सैट रोल कर देना है ठीक है ऐसे रोल होने के बाद आपको दुबारा इसको उल्टा करके डाल देना है अब इसको आपको बिल्कुल नीचे तक रोल कर देना है यहां तक और इसके बाद लेना है बैट नीचे थोड़ा सा पु अब बस इसको नीचे तक प्यार से आपको रोल कर देना है और इसको अब उपर ये लो थोड़ा सा ऐसे पुश करके ये लग चुकी है हमारी ग्रिप ग्रिप कोन से अब बात करते हैं कि आप फ्री में कैसे ग्रिप चड़ा सकते हो अगर आप सभी को धाई सु तीन सु रुप अब करना कुछ निए भाई ग्रिप कोन से भी असान मुझे ये वाला तरीका लगता है नेक्स्ट आपको बैट के उपर लेके जाना है और नीचे स्लाइड करके ऐसे खीच के लेके जाना है ऐसे अब इसके बाद आपको एक सिजर की नीड पड़ेगी ग्रिप को ऊपर रोल करके यहां से आपको पॉलिथन को काड देना है अब इसको दुवारा रोल डाउन करना है नीचे अच्छे से रोल करने के बाद ऐसको ऐसे नीचे लेके जाना है और इस वाले को ऐसे खीच लेना है यह सारी पॉले थे निकल चुकी है और ग्रिप आपकी चड़ चुकी है फ्री में एक मैं आपको टेप बताना चाहूंगा ज इसकी वज़े से जो आपकी ग्रिप है वह जैसे आप यूज करते होगे वह उपर चड़ जाती होगी बैटिंग करते करते तो वह उपर नहीं चड़ती है तो एक चोटी से टेप है यह मेरी तरफ से आप सभी लोग भी डॉक्टर टेप यह ज अधिकल टेप भी बोलते है त कॉमेंट करके मुझे जरूर बताइए किस टॉपिक के उपर आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए और वाई सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना वी आर वेरी क्लोज टू बन मिलियन और वन मिलियन पे आप सभी के लिए एक सर्प्राइज भी गेट कर रहा है कि क्रिकेटर्स आप सभी को मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो या फिर व्लॉग में जैन नमसकार बाइबाइब आए एक सब्सक्राइब कर दो अब्रकुल कि यह पार है